हेलो फ्रेंड मैं बिर्जेश कुमार आपिसियल यूटूब चैनल यूजी सीनेट क्रेकर में यह वीडियो बहुत ही माधपूर हैं और नोकडी से सबंदित हैं मैं डेली सरकारी नोकडी प्राइबेट नोकडी से सबंदित वीडियो उजी सी नेट क्रेकर यूटूब चैनल पे अपलोड करता हूँ तो नोकडी से सबंदित वीडियो की जंकाडी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को आउन कर लें जिससे टाइम टू टाइम वीडियो की जंकाडी आपको मिलता रहेगा और इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर करें लाइक करें जिससे की बेरोजगार युवाओं को रोजगार मिल सकें तो इस वीडियो में नॉन टीचिंग के विभीन पदों के बारे में बताने वाला हूँ तो यह जो विभीन पद हैं STGBR University कोलकत्ता में जिसमें टीचिंग और नॉन टीचिंग के विभीन पदों पर online आवेदान आमंत्रित किया गया है इस वीडियो में नॉन टीचिंग के विभीन पद के बारे में बता हूँगा जो टीचिंग के विभीन पद है उसके लिए अलग से वीडियो बना कर मैं अपने चैनल पे अपलोड कर दूँगा तो इसमें यहां पे designation, qualification, detail जंकारी और pay scale यानि पे structure दिया हुआ है जिसमें deputy register का post है, qualification से सब अंदी details ने करी है आपको देखना है assistant register के लिए भी आवेदा नामंत्रित है account officer के लिए आवेदा नामंत्रित क्या गया है इन तीनों पद के लिए age limit की बात करें तो 35 से लेकर 50 बर्स है deputy register के लिए assistant register के लिए 35 से 45 है और account officer के लिए 35 से लेकर 50 बर्स है इन सभी पंद के लिए online application form फिल करना है और online application form फिल करने के अंतिमति 30 अपरेल 2022 है और application form print out send करना है ये 5 माई 2022 से पहले आपका print out में application form पहुंचना चाहिए अब other staff के लिए जो आवेदना मंतित है उसकी हम बात करते हैं तो इसमें secretarial to the vice chancellor का post है computer programmer का post है personal assistant to the vice chancellor के लिए है और legal assistant post के लिए आवेदना मंतित क्या गया है research nurse female के लिए आवेदना मंतित है और office attendant male के लिए आवेदना मंतित है हैं जो बाड़ी को